अस्सलाम वालेकुम welcome to cookbook by urooj। और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त यमिलिशियस से आलू अंडे। कई दफ़ा घर में ऐसा होता है आपको समझ नहीं आती कि आज हम क्या बनाएं, तो उस वक्त सबसे इजी चीज़ होती है कि आप आलू अंडे शोरबे वाले बना लें, जो सबको पसंद भी हैं, जल्दी से बन भी जाते हैं और आपका खाना बनाने का मसला हल भी हो जाता है। ओके जी, मैंने दो अदद टमाटर लिए हैं, तीन चार हरी मिर्चें लिए हैं, गार्निशिंग के लिए हरा धनिया ली है, तीन चार आलू लिए हैं और उसके अलावा जो है वो मैंने हल्के से ऑयल में three to four tablespoon oil में दो दरमियाने साइज़ के प्याज बिल्कुल बारीक चॉप करके डाल दिए फ्राइंग के लिए। आलू मैंने छील लिए हैं छील लिए हैं, पाँच से छः अदद मैंने आलू लिए हैं दरमियाने साइज़ के, ना बहुत छोटे हैं ना बहुत बड़े। इनके दो बड़े पीस करके हम इसको जो है वो सालन में डाल लेंगे। अच्छा जी, टमाटोज़ का मैंने पेस्ट बना लिया है और इसके साथ जैसे ही मेरे प्याज फ्राई होंगे तो मैं इस पेस्ट में ऐड करके मसाले को भुनने रख दूँगी। इन the mean time दूसरे स्टोव पे मैंने अंडे बॉयल होने रख दिए हैं और आप देख सकते हैं जो प्याज फ्राई हुए थे उनमें मैंने टमाटर का पेस्ट और नमक, काली मिर्च, लाल मिर्च, साबुत ज़ीरा एक एक चम्मच डाल के उसकी भुनाई कर ली है। और जब मसाले की अच्छे से भुनाई हो गई है तो मैंने इसमें आलू डाल दिए हैं गलने के लिए, क्योंकि ऑब्वियसली आलू जो है वो थोड़े बड़े साइज़ के काटे थे मैंने, तो उसको टाइम लगेगा गलने के लिए। इतनी देर में जितनी देर में आलू गलेंगे हमने हमारे अंडे बॉयल हो गए थे। अंडों को छील लिया है अच्छे से, छीलने के बाद धो लिया है और उसको हमने सालन में मिक्स कर दिया। और ये हमारा ज़बरदस्त सा यमिलिशियस सा चटपटा आलू अंडे का सालन बहुत जल्दी तैयार है। बहुत इजी रेसिपी है, घर में सबको बहुत पसंद आएगी और उम्मीद है कि आप लोग उसको ज़रूर ट्राई करेंगे। झटपट बनने वाली रेसिपी है। तो जी उसके ऊपर गार्निशिंग की है हमने हरे धनिए की। हरा धनिया मैंने बहुत सारा चॉप करके रखा हुआ था, वो मैंने ऊपर से गार्निश कर दिया है और आप देख सकते हैं कि सालन पे तरी आ गई है। Now we are going to serve aloo anday. I hope recipe पसंद आएगी। Thank you so much, stay blessed, अल्लाह हाफिज़।